हेलो गाइज, आप लोगों का एक बार फिर से OP STUDY SOLUTION में स्वागत है। तो दोस्तों ये जो वीडियो हमारे जून जुलाई सेशन 2022 के स्टूडेंट के लिए, क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा खास होने वाली है। गाइज आज मैं आप लोगों का एक और प्रीवियस ईयर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर करवाने वाला हूँ। गाइज जो भी हमारे ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट है, जून जुलाई सेशन 2022 के स्टूडेंट है और जिनका भी 15 जुलाई को इंग्लिश का जो है फर्स्ट सीटिंग में एग्जाम है, ठीक है ना, तो उनके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा खास होने वाली है। गाइज आप लोगों के एग्जाम में डायरेक्ट जो है इस क्वेश्चन पेपर से क्वेश्चन लड़ने के चांसेस हैं, तो आप वीडियो में शुरू से लेकर एंड तक बने रहिएगा, क्योंकि बिहार ओपन बोर्ड के एग्जाम में दोस्तों प्रीवियस ईयर से ज़्यादा क्वेश्चन पूछ दिए जाते हैं। एक दो साल का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बना लीजिएगा तो वही क्वेश्चन पेपर आपके एग्जाम में आ जाता है। तो चलिए गाइस वीडियो की शुरुआत करते हैं। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारा ये वीडियो है और मैंने ये जो क्वेश्चन पेपर है दोस्तों दिसंबर 2020 का उठाया है और 21 का तो मैंने आपको पहले मतलब सॉल्व करवा दिया। चलिए गाइस वीडियो की शुरुआत करते हैं। क्लास ट्वेल्थ का हमारा ये क्वेश्चन पेपर है, इंग्लिश है, 100 मार्क्स का आपका क्वेश्चन पेपर है, 30 मार्क्स आपको पास के लिए चाहिए, 3 घंटा 15 मिनट आपको समय दिया जाता है। और इस तरह के हमारे इंस्ट्रक्शन है, आप देख सकते हैं, पढ़ लीजिए अपना इंस्ट्रक्शन। चलिए गाइज वीडियो की शुरुआत करते हैं। थोड़ा सा गाइज क्या है कि ये क्वेश्चन पेपर इंपॉर्टेंट है, हल्का सा क्या है कि गाइज थोड़ा सा डल है लेकिन आपको दिख जाएगा, मैं आपको बता रहा हूँ। पहला तो दोस्तों यहाँ पे पोर्शन है, यहाँ पे क्या है कि आपको पैसेज देख के जो है आंसर देने हैं, ठीक है ना। यहाँ पे आंसर देने, मैं सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के आंसर बताऊंगा, ठीक है ना गाइज। किसी इस गाइज बिहार ओपन बोर्ड के एग्जाम में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है। और देख सकते हैं दोस्तों आप जो है ये तो बस इसमें से आंसर खोजिए और नीचे में जो है इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, बस बहुत आसान है, ठीक है। चलिए पहला आपको इस तरह का है। अब यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे transform the following sentence as direct, अब इसको यहाँ पे बनाइए, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपको जैसे बताया था रिमूवल टू आया था, यहाँ पे देख सकते हैं he is too young to learn, यहाँ पे टू को रिमूव करके यहाँ पे क्या सो यहाँ पे कर देते हैं, ठीक है ना, आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना गाइज। यहाँ पे क्या है guys, he go to school daily, तो यहाँ पे गाइज यहाँ पे हमको सही करना है, तो कैसे करेंगे, ही मतलब ही के साथ क्या लगेगा दोस्तों, ही के साथ हमारा गोज लग जाता है, मतलब ई एस लग जाता है, he goes to school daily, ठीक है ना। समझ गए दोस्तों, आप लोग समझ गए होंगे, मुझे नहीं लगता कि कोई प्रॉब्लम है। चलिए गाइज अब नीचे आ जाइए गाइज। अब जो हमारा मेन पोर्शन जो ऑब्जेक्टिव का शुरू हो गया है, यहाँ पे fill in the blanks with appropriate articles, ठीक है ना। तो यहाँ पर she is dash honest woman, ठीक है ना दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या लगेगा, ए या एन लगेगा, बहुत बोलेंगे एच है, तो भाई यहाँ एच हमारा साइलेंट होता है, तो ओ, ओ के पहले क्या लगता है हमारा एन लगता है, ठीक है ना। तो she is an honest woman, ठीक है। चलिए आ जाइए, और ये बी में भी वही दोस्तों, ही इज एन ऑनेस्ट हुआ, ठीक है ना। चलिए नीचे आ जाइए गाइज, मैं जल्दी जल्दी करवाने की कोशिश करता हूँ। He prays to dash go daily. Guys यहाँ पे टू ही है यार, यहाँ पे पहले यहाँ पे टू नहीं होना चाहिए, दे दिया है तो क्वेश्चन में दे दिया तो हमको बनाने की जरूरत नहीं है। He prays to God daily, ठीक है ना। चलिए अब नीचे आ जाइए guys, he dash S D O, he is dash S D O. तो गाइज एस डी ओ है तो हमारा एस डी ओ जो होता है ना, क्या होता है, एक ऑफिसर ग्रेड का है, तो यहाँ पे ए ना लग के एन लगेगा, ठीक है ना। He is an S D O, ठीक है ना, वो, वह एक एस डी ओ है, ठीक है गाइज। यहाँ पे चलिए नीचे आ जाइए, change the following sentence into indirect speech. दोस्तों ये हमारा स्पीच है, ठीक है ना, नरेशन आपने पढ़ा होगा, बनाइए, पांच नरेशन आपको दिए जाएंगे, ठीक है। आ जाइए गाइज यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए अब हमारा use the correct forms of the verbs given in the brackets. तो गाइज यहाँ पर देख सकते हैं my son dash the army last year. तो भाई मेरे यहाँ पे ज्वाइन दिया तो आपको ज्वाइंट कर देना है, क्या कर देना है, joined, joined. My son joined the army last year, ठीक है, समझ गए। अब दूसरा देख लीजिए, he dash to Delhi on next Monday. तो गो को क्या, गो का कौन सा फॉर्म, वेंट हो जाएगा गाइज यहाँ पे। He went, he went to Delhi on next Monday, ठीक है, वेंट यहाँ पे। चलिए ठीक है, अब नीचे आ जाइए, the earth dash round the, round the sun. तो यहाँ पे द अर्थ है ना तो गाइज, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, मूव्स, क्या हो जाएगा, moves. The earth moves round the sun, ठीक है ना गाइज, समझ गए, मुझे नहीं लगता कोई प्रॉब्लम है। यहाँ पर देख सकते हैं the sun dash in the east, तो भाई क्या होगा, द सन राइजेज, राइज का राइजेज हो जाएगा, the sun rises in the east, ठीक है ना guys, the sun rises in the east, समझ गए। चलिए नीचे आ जाइए। और गाइज हमारा ये देख सकते हैं भाई मेरे, ट्रांसलेट तो कितना मक्खन दिया हुआ है, इसमें तो कोई बोलने की पर, बोलने वाले की कोई बात ही नहीं, बहुत आसान है। गंगा एक पवित्र नदी, और मैं आपको बता देने वाला हूँ गाइज, यही ट्रांसलेशन जो है हर साल रिपीट किए जाते हैं, तो बना लो यार, नहीं जिनको प्रैक्टिस है तो कर लो इसकी प्रैक्टिस, ठीक है ना, क्योंकि एग्जाम में कितना भी आसान होता है तो भूल ही जाते हो। गंगा एक पवित्र नदी है, तो क्या हो जाएगा, गंगा, चलिए मैं लिख देता हूँ, Ganga is a holy river, लिख लो अपने आप से, यहाँ लिख देता हूँ, चलो मैं रिवर, ठीक है, Ganga is a holy river पहले का हो गया। पटना गंगा के किनारे बसा हुआ है, तो ये थोड़ा सा पेचीला है, तो चलिए मैं लिख देता हूँ। तो लिखेंगे क्या गाइज, पटना इज सिचुएटेड, क्या सिचुएटेड लिख लीजिए यहाँ पे, situated on the, on the bank, banks of the Ganga, of the Gangas, ठीक है, यस लगा दीजिएगा लास्ट में, समझ गए दोस्तों। Patna is situ-, Patna is situated on the banks of the Gangas, समझ गए ना गाइज, हमारा हो गया पटना गंगा के किनारे बसा हुआ। चलिए दिल्ली भारत की राजधानी है, बहुत ही आसान है guys, Delhi is the capital of India, Delhi is the capital of India, समझ गए ना। लिख दीजिए, लिख दीजिए Delhi is the Capital, capital of India, of India. चलिए आई लव माई इंडिया। चलिए नीचे आ जाइए। राम और श्याम अच्छे मित्र हैं, तो गाइज क्या हो जाएगा, चलिए मैं लिख देता हूँ, Ram and Shyam, Ram and Shyam. तो यहाँ पे क्या हो, राम एंड श्याम क्या हो जाएगा गाइज, हमारा प्लूरल हो गया, आर गुड फ्रेंड। क्या हो गया, आर गुड फ्रेंड, समझ गए ना। Ram and Shyam are good friend, okay, Ram and Shyam are good, good friend. Radha गाना गा रही है, तो कौन सा टेंस, ये हमारा प्रेजेंट कंटिन्यूअस हो गया शायद, है ना। तो Radha is singing a song, क्या guys, Radha, Radha is singing a song, singing a song, समझ गए ना। मेरी बातों पे ध्यान दीजिए, मैं लिख नहीं पा रहा हूँ, बोलेगा मेरी हैंडराइटिंग खराब है, ऐसा कुछ नहीं है। चलिए मैं अच्छा से लिखता हूँ। Radha is singing, singing a song. देखिए कितना अच्छा हैंडराइटिंग लिखा मैंने। Radha is, Radha is singing a song. चलिए हो गया हमारा पांचों ट्रांसलेशन मैंने आपको बता दिया, मुझे लगता है कोई डाउट होना चाहिए आपको। और गाइज यहाँ पर देख सकते हैं अब ये हमारा एक्टिव टू पैसिव बदलिए, पाँच को दिया रहेगा आपको। अब यहाँ पे दोस्तों ये दिया हुआ है, इसको बनाइए आप, इसको सेंटेंस बनाइए, दे दिया गया कॉल इन। अब यहाँ पे देख सकते हैं गाइज हमारा रिमूवल टू में हो गया, टू को हटा के शो कर दीजिए ना यार, कोई प्रॉब्लम है, बहुत आसान है। नीचे आ जाओ, यहाँ पे देख सकते हैं guys fill in the, fill in the blanks, यहाँ पे वही है प्रीपोजिशन दे के भरिए, कौन सा प्रीपोजिशन, क्यों कौन सा प्रीपोजिशन होगा। तो गाइज ही इंटर्ड, गाइज वो रूम में क्या कर रहा है, प्रवेश कर रहा है। जब ये रूम में प्रवेश करेंगे तो हमारा इन आ जाता है, ठीक है ना। रूम में इन, कुएं में कूदेंगे तो इन टू, ठीक है ना। कुएं तालाब में कूदेंगे तो इन टू हो जाता है, ठीक है ना। और रूम में जब इन मतलब इंटर करेंगे तो वो हमारा इन हो जाता है, समझिए ना, ये आप याद रखिए। चलिए मैंने ट्रिक बता दिया। Ram is coming dash Patna, अरे भाई मेरे, जब ये कमिंग रहेगा, कोई कुछ रहेगा, गोइंग रहेगा तो पटना टू लग जाएगा, ठीक है ना। Ram is coming to Patna, यहाँ पे टू हो जाएगा। चलेगा, जिस तरह से मैंने आपको सारे ऑब्जेक्टिव बता दिए। अब यहाँ पे पोल्यूशन पे आपको क्या ऐसे लिखने को बोल रहा है, your hobby पे लिखने को बोला जा रहा है। यहाँ पे एक एप्लीकेशन लिखिए अपने प्रिंसिपल को स्टूडेंटशिप के बारे में, ठीक है गाइज। मुझे नहीं लगता कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। चलिए गाइज और देख लेते हैं, यहाँ पे सोल्जर के बारे में आपको कुछ लिखने को बोला जा रहा है, लिख लीजिए। ये हमारा बुक का है तो कुछ कुछ बुक का गाइज यहाँ पे आपको आंसर क्या, answer the following question, what does our civil, ये आप लिख लीजिए, वो बुक का क्वेश्चन है, ठीक है ना। अब गाइज यहाँ पे मैं आपको बता देना चाहूँगा, आप फ्यूचर ऑफ इंग्लिश के बारे में कुछ ना कुछ आप पढ़ ही लो, ठीक है ना। ये मैंने आपको जब पिछला दिसंबर 2021 का बताया था क्वेश्चन, तो उसमें था इंग्लिश के बारे में यार, मतलब इंग्लिश होना आना चाहिए, इंग्लिश बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है सब्जेक्ट है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा बता देना चाहूँगा, इंग्लिश English is a language which is spoken in all over the world, ठीक है ना। It is second most popular language, ठीक है। आप इस तरह से बना, it is an international language, without English we can't go ahead, ठीक है ना। इस तरह से English plays, English plays very important role in our daily life, ठीक है ना guys. Without English we can't live, ठीक है ना। मतलब इंग्लिश के बगैर जो है ना हम कुछ भी नहीं है गाइस, ठीक है ना। मतलब आप इंग्लिश के बगैर ना अच्छा सुन, मतलब अच्छा चीज़ देख सकते हैं ना, म्यूजिक वगैरह सब जो है आजकल इंग्लिश में या हिंदी में कुछ नहीं है। तो आपको इंग्लिश के बारे में आना नॉलेज होना चाहिए, वही हमें यहाँ पूछ रहा है, ठीक है ना गाइस। चलिए, English it is use to every step of life, ठीक है ना guys. It is use to every step of life. English जो है ना हमारे ज़िंदगी के हर, हर पल में, हर स्टेप में जो है क्या है, उपयोग होता है, समझ गए ना। चलिए मैंने आपको बता दिया, तो इस तरह से आप इसके बारे में कुछ कुछ लिख दीजिएगा। तो चलिए गाइस, आज की जो मैंने इंपॉर्टेंट जो है इंग्लिश का जो है क्लास मैंने आपको करवा दिया, 10 मिनट की वीडियो हो चुकी है, लेकिन आपके एग्जाम में जो डायरेक्ट ही यहीं से क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो मुझे नहीं लगता आपको कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए। चलिए गाइस, उम्मीद करते हैं आप लोगों का एग्ज़ाम काफ़ी ज़्यादा अच्छा जाए। मैंने वैसे आपको बहुत सारे क्वेश्चन पेपर प्रैक्टिस करवा दिए हैं, और भी क्वेश्चन पेपर हमारे चैनल पे अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, एंड स्क्रीन पे जाइए, होम पेज पे मैंने लगा दिया है। तो आप अपने एग्ज़ाम की जितना हो सके तैयारी करते रहिए। मेरी तरफ से वेल विशेज है दोस्तों, ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट को, टेंथ क्लास के स्टूडेंट को, जो भी हमारे चैनल पे सभी को जो आपके एग्ज़ाम की ढेर सारी शुभकामनाएं। आपका एग्ज़ाम जो है बहुत अच्छा जाए, और जो आपने पढ़ा है, जो हमने पढ़ाया है और आपने जो पढ़ा है वही आपके एग्ज़ाम में पूछा जाए तो ठीक है गाइज, हमारी यही दुआ है आपकी एग्ज़ाम में टॉप करे, हमारे जितने भी स्टूडेंट हैं एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स लाए। चलिए गाइज, इस तरह की वीडियो के लिए आप हमारे चैनल के साथ बन रहे हैं। वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक कीजिए, ठीक है, और हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much.